हेलो एवरीवन, मैं हूं ऋषभ और हमारे चैनल kamao din raat में आपका स्वागत है। आज के Iss Video mein मैं आपको Soft Toys Business के बारे में बताऊंगा। Iss Video mein maine bataya hai कि आप सॉफ्ट टॉयज की बिजनेस कितने तरीके से स्टार्ट कर सकते हो, कौन-कौन से रॉ मटेरियल्स, मशीन्स और लाइसेंस चाहिए होंगे और कैसे आप सेल कर सकते हो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दे और भी नए-नए बिजनेस आइडियाज़ के लिए, और Iss Video को लाइक जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आप सॉफ्ट टॉयज की बिजनेस कितने तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका है कि आप किसी सॉफ्ट टॉयज के मैन्युफैक्चरर से कांटेक्ट करें, उनके साथ डील करें, बल्क ऑर्डर दें और खुद की एक ब्रांड बनाएं और सभी सॉफ्ट टॉयज को खुद की ब्रांड से सेल करें। अब अगर हम दूसरे तरीके की बात करें तो यहाँ पर आपको खुद की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट सेट करनी होगी, खुद सॉफ्ट टॉयज मैन्युफैक्चर करके आपको सेल करना होगा। तो सबसे पहले आपको एक स्पेस चाहिए होगा, मिनिमम 1000 स्क्वायर फीट, जो कि आप रेंट पर ले सकते हो अगर आपके पास खुद का नहीं है। उसके बाद रॉ मटेरियल्स में आपको फैब्रिक चाहिए होंगे। फैब्रिक में आप फर, नाइलेक्स, वेलवेट यूज कर सकते हैं। उसके बाद आपको स्टेपल फाइबर चाहिए होगा सॉफ्ट टॉयज के अंदर में डालने के लिए। उसके बाद आपको थ्रेड्स, रिबन्स और प्लास्टिक आईज एंड नोज चाहिए होगा। उसके बाद अगर हम मशीन्स की बात करें तो मशीन्स में आपको industrial sewing machine, fabric cutting machine और सॉफ्ट टॉयज फिलिंग मशीन चाहिए होगा। सॉफ्ट टॉयज फिलिंग मशीन से आप सॉफ्ट टॉय के अंदर स्टेपल फाइबर या प्लास्टिक फाइबर कॉटन आप फिल करते हैं। उसके बाद हम मैन पावर की बात करते हैं तो मैन पावर में आपको 7 से 8 वर्कर्स चाहिए होंगे मिनिमम, जिसमें आपका एक कटिंग मास्टर होगा, 4 से 5 स्विंग मशीन ऑपरेटर होगा और 2 से 3 हेल्पर्स होंगे। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी में मिनिमम आपको 5 किलोवाट का पावर कनेक्शन लेना होगा और ये डिपेंड करता है आपकी मशीन्स पे। अगर आपके पास ज़्यादा मशीन्स है, ज़्यादा स्विंग मशीन्स है तो आपको हो सकता है और भी ज़्यादा किलोवाट की पावर कनेक्शन लेनी पड़े। अब हम नेक्स्ट लाइसेंस की बात करें तो लाइसेंस में आपको जीएसटी, उद्यम रजिस्ट्रेशन और ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन करना होगा। अगर आप खुद की एक ब्रांड बनाना चाहते हैं तो आपको ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन जरूर करना चाहिए। और उसके बाद आप एक कंपनी भी रजिस्टर कर सकते हैं, एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी भी रजिस्टर कर सकते हैं, लेकिन ये ऑप्शनल है। अब हम नेक्स्ट जानते हैं कि आप अपने प्रोडक्ट को कहां-कहां सेल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप अपने प्रोडक्ट्स को होलसेलर्स को सप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ऑल ओवर इंडिया आप सप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आप बाहर इंडिया के बाहर एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट को। उसके बाद आप डायरेक्टली खुद भी रिटेल स्टोर्स को सप्लाई कर सकते हैं, प्लस आप खुद ऑनलाइन भी सेल कर सकते हैं। अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पे आप ऑनलाइन अपना ब्रांड बना के सेल कर सकते हैं। अब लास्ट में हम इन्वेस्टमेंट के बारे में जानते हैं। तो इन्वेस्टमेंट में सबसे पहले आपको मशीन्स में इन्वेस्ट करना होगा, जहां पर आपको मिनिमम 3 से 4 लाख रुपए लग सकते हैं। डिपेंड करता है कि आप कितने मशीन्स, कितने स्विंग मशीन लेते हो। उसके बाद रॉ मटेरियल्स में स्टार्टिंग में आपको कुछ इन्वेस्ट करना होगा। बल्क में आप रॉ मटेरियल खरीदोगे तो आपको सस्ता पड़ेगा, तो रॉ मटेरियल भी आपको 50,000 से 1 लाख तक लग सकता है। उसके बाद अगर आपके पास खुद का स्पेस नहीं है जहां पर आप खुद की छोटी सी फैक्ट्री लगाओ, तो वहां पर आपको एक स्पेस रेंट लेना होगा, तो वहां पर आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट पे करना पड़ेगा, प्लस मंथली रेंट पे करना पड़ेगा।
उसके बाद आप पावर कनेक्शन लोगे तो पावर कनेक्शन के लिए भी आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है, प्लस मंथली आपको बिजली बिल भी पे करना होगा। और उसके बाद आपको लाइसेंस के लिए पे करना होगा, लाइसेंस के लिए भी आपको टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड लग सकता है। उसके बाद आपको स्टाफ की मंथली सैलरी पे करनी होगी। तो सॉफ्ट टॉयज बिजनेस बहुत ही अच्छी बिजनेस है, ये बिजनेस बहुत ही ज़्यादा ग्रो कर रही है। आप भी एक successful soft toys business start कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और भी नए नए बिजनेस आइडियाज़ के लिए।